आज का ये प्रेस ब्रीफिंग का उदर्शे ये था एक तो जो आयो जो सुधार के जो तदम उठा रहे हैं उससे हम अपने कैंडिडेट्स को भी अव्वे करना ज़रूरी है क्योंकि उन्हें भी सबजना चाहिए कि उनके हित का ये बात है जिसे मैंने उदारंग दिया कि कैंडिडेट्स परिच्छा के बाद भागे नहीं वन्हें मैंने टुप करके अपने समक्ष वो अपना कॉप्पीस को सील करवा ले दूसरा ये भी था कि कुश्चन पेपर उनके समक्ष ही खुलना है अनसील होना है ये सब वात्तों की जानकारी अगर हम कैंडिडेट्स को नहीं देंगे तो एक्जाम की प्योरिटी जो है उसकी स्वक्षिता उसका फेर्नेस जो है वो अतना नहीं होका है इसलिए ये कैंड 67 कब कैसे क्या वड़ा है 67 जो एक्जाम है ये हमारा 20 और 22 सेक्टमर दो सिफ्ट के पीछे का कारण यही है कि बड़ी संख्या में लोग रहते हैं और सेंटर अच्छे सेंटर की कटनाई हो जाती है उसका वांटरिंग में कटनाई हो जाती है इसलिए हम लोग दो सिफ्ट मे क्या विशेष्टा रहेगे परिच्छा के दौरान हम लोग कई विशेष्टा हो तो कर रहा है एक तो कैंडिट्स को हम कहेंगे कि आप ए गंड़ा पहले अपने सीट्स आ जाए इसे गंड़ा के पीरियट में आंगूंका बामेट्रिक्स भी लिया जाएगा उनकी फ्रिस्क तो ऐसा ना समझें कि हमको तो सब मालूम है इसलिए वो इस्ट्रक्शन भी पढ़ें अपना व्यवस्थित हो जाए और हम भी व्यवस्थित हो जाए और उनके सामने जो होगा तो पांच मिनट पहले परिच्छा प्रारण होने के पांच मिनट पहले वो आएगा सील कि हरे सेंटर के लिए एक अलग कुछ आइटिफिकेशन मार्क होगा ताकि हम उसके कोश्चन पेपर की पहचान कर सका है और यह सिक्रेट रहेगा और यह कंप्लिकेटड फामुलेशन भी हो सकता है इसमेर ओमार्च सीट भी सभी को देंगे ओमार्च सीट सब को देंगे उसके इवालाउएशन में हम यहाँ पर उसका स्कैनिंग करेंगे लिकिन जो सौट्वार ड़न करेंगे, हम उस सौट्वेर को रन करने के पहले उसका मौत्रम करेंगे मतलब हम टेस्ट करेंगे कि उसमें कोई बंग तो नहीं है अर उसके बाद ही हम अफ़ सेटीट को अश П पर छात्रों को उपहों प्लब्द कराए जागा अगलिए सब्सट का 8 यहांगे थे हैं कि अठ विज़ों को मैंनलम कि आपszyंड की पर होंग मेरा के नच करैंते हमुर्ट को दो और अगर समझना है, अगर गादना है कि अगर फुता भी है, तो ऐसी मावबत नहीं आनी चाहिए, मेरे विचासर कि गुए परिच्छा वो क्या से कहा है मेरा यह ज़रूर कहना है क्यांडेट्स के लिए हम रिजर्ट्स जो है जो निकालेंगे डिक्लेर करेंगे उसके पहले हम सभी सक्सेस्फूल क्यांडेट्स का हम सुरूर से लेकर के अन्तक उसके सारे दस्तावे जैसे अप्लिकेशन फॉर्म्स पीटी का अगर है तो ओमार शीट लिखित में परिचा है तो उसका कॉपी, इंटर्व्यू सारे में हम देखेंगे कि वहीं कैंडिडेट सब में है इसकी कॉपी में उसकी ओमार शीट में कहीं कोई मैनुपीलेशन, कोई दरबड़ी कोई धूटी तो नहीं है इसको जब हम चेक करेंगे 100% जो भी सक्सेस को जाए उसका 100% अलग से next level of checking होगा इसलिए हमें लगता है कि अब कैंडिडेट्स भी बिना पढ़े exam देने के सिवा अगर नहीं को सकता है अगर बिना पढ़े देता है तो उसका कहीं न कहीं वो किसी न किसी लेवल पर फंस जासे होगा इसलिए मेरा उन से यही पढ़ादर्स होगा सुझाओ होगा, अनुरोध होगा कि वो अपने मेहनत से अपने पढ़े झाले से अपने में पढ़े से अपने में अपने में